Maharashtra में जो कुछ शनिवार को हुआ उसके बाद से पल पल सूबे का सियासी घटनाक्रम तेजी से बदल रहा है। एक तरफ बीजेपी बहुमत होने का दावा कर रही है तो वहीं दूसरी तरफ NCP नेता नवाब मलिक ने NCP विधायकों को लेकर बड़ा दावा किया है, जिससे Ajit Pawar की परेशानी बढ़नी तय है। तो क्या कहना है नवाब मलिक का, इस रिपोर्ट में देखिए। शुक्रवार तक जब NCP, कांग्रेस और शिवसेना के गठबंधन की खबरें जोर पकड़ रही थीं, उस वक्त बीजेपी और NCP नेता शरद पवार के बीच ऐसी सियासी खिचड़ी पकी जिसे देखकर हर कोई हैरान रह गया और देवेंद्र फडणवीस ने एक बार फिर मुख्यमंत्री पद की शपथ ले ली, तो वहीं Ajit Pawar ने उप मुख्यमंत्री की कमान संभाल ली। लेकिन इन सब के बीच सूबे की सियासत और भी दिलचस्प हो गई है। अब सबकी नजरें बहुमत परीक्षण पर हैं और इसे देखते हुए NCP, शिवसेना और कांग्रेस ने अपने विधायकों पर पहरे कड़े कर दिए हैं। लेकिन इन सबके बीच NCP ने कहा है कि उसके जो चार विधायक Ajit Pawar के उप मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने के बाद से लापता हो गए थे, वो उनके खेमे में वापस लौट आए हैं। पार्टी का दावा है कि इस तरह उसके कुल चौवन में से तिरपन विधायक पार्टी मुखिया शरद पवार के साथ हैं, जो Ajit Pawar के लिए परेशानी खड़े करने वाली बात है। दरअसल Ajit Pawar के बीजेपी के साथ जाने के बाद NCP प्रमुख शरद पवार ने दावा किया कि इस फैसले को उनका समर्थन नहीं है। इसके बाद खबरें आई कि NCP के कुछ बागी विधायकों को एक विमान से दिल्ली ले जाया गया है। पार्टी के मुताबिक दौलत दरोड़ा, अनिल पाटिल और नितिन पवार नाम के तीन विधायकों को उसकी युवा इकाई ने बचा लिया है। इनमें से दो को गुरुग्राम से वापस मुंबई लाया गया है। बताया जा रहा है कि ये दोनों सुबह करीब साढ़े चार बजे मुंबई पहुंचे। एक और विधायक नरहरी झिरवाल भी मुंबई लौट आए हैं। NCP प्रवक्ता नवाब मलिक ने बताया कि बावन विधायक वापस आ गए हैं, एक और हमारे संपर्क में है। इसके साथ ही नवाब मलिक ने कहा कि Ajit Pawar अपनी गलती सुधारें। ऐसे में अगर नवाब मलिक का दावा सही साबित हुआ तो Ajit Pawar की परेशानी तो बढ़ेगी ही, साथ ही बीजेपी की भी किरकिरी होना तय है। db live की रिपोर्ट।